दोस्तों वैसे तो मैं इस चैनल पर आपके लिए फोटोशॉप और ग्राफिक्स डिजाइन की वीडियो लेकर आता हूं लेकिन इस वीडियो में आपको अपने लैप्टॉप की अन्बॉक्सिंग और रिव्यू करके दिखाऊंगा और अगर आप भी एक अच्छा से को स्टार्ट करते हैं तो दोस्तों यह है मेरा नहीं लैप्टॉप असर नाइट्रो 5 जो कि मैंने अमेजन से मंगा था हाला कि यह जो लैप्टॉप है वह आपकी पसंद है क्योंकि मुझे भी सुरू में कंट्फ्यूजन थी कि कौन सा लैप्टॉप तो इसलिए मैंने कम्म तो यहां पर बिना समय बढ़ात के मार जो लैप्टॉप है वह उचुक है अनबॉक्स और यहां पर हमें लैप्टॉप और चार्जर की सिवाइस के साथ एक यूजर गाइड मिली हुए है और साथ में एच डीडी अप्ग्रेट करने के लिए अगर हम बाद में कभी एच ड की बात करें तो मेरे पास जो वेडियेंट है उसमें जो है AMD राइजन 53550H का क्वार्ट कोर्ड प्रोसेसर दिया गया है जिसकी स्पीड 3.7 गीगाहर्ट है 512GB की SSD storage इसमें दी गई है और कोई भी HDD इसके साथ नहीं है लेकिन 2TB HDD के साथ बाद में आप इससे अप्ग्रेट कर सकते हैं अगर आपको जोड़त हो तो और RAM जो है वह 8GB की DDR4 RAM इसमें लगे हुए है जिसे आप 32GB तक बढ़ा सकते हैं RAM के लिए 2 slot दिये हुए हैं बात की जाए graphics card की तो इसमें 4GB की GTX 1650 graphics card दी हुए है जो की एक plus point है और display की बात करें तो 15.6 IPS की full HD display दी हुए है जो की backlit TFT LCD display है laptop का weight 2.2 kg है और इसमें कोई भी optical drive नहीं दी गई है जिसके अब जो है जो रद भी नहीं होती है Windows 10 Home पहले से installed है और इसमें आपको एक hdml port एक usb 2.0 port usb 3.1 type-a का दो port और एक usb 3.1 type-c port मिलता है बैटरी जो है वह चार सेल की लियोन बैटरी है और company के अनुसार यह जो है वह साथ से 8 गंटे तक चलती है लेकिन अभी तक इस चीज को मैंने चेक नहीं किया हुआ है लेकिन बहुत सारे रिव्यू वीडियो जो की यूट्यूब पर पहले से अब ले भले इसके अनुसार से बैटरी जो है अगर आप नॉर्माल कामों के लिए यूज कर रहे है तो वह पास से चे गंटे तक चल सकती है और अगर आप गेमिंग के लिए इसे यूज कर रहे है तो बैटरी जो है च तो यहां पर इसने स्टार्ट होने में सिर्फ 5-6 सकेंड का ही समय लिया है और बैकलाइट कीबोर्ड होने के कारण लैप्टोप जो है वो बहुत ही अच्छा लूग दे रहा है और इसमें आपको RGB कीबोर्ड नहीं मिलेगा यह सिर्फ रेट कलर में ही आपको दिखेगा उपर जो है 720 मेगापिक्सल की HD webcam है जिसे आप उतना अच्छा तो नहीं कह सकते लेकिन गुरूप कॉल जैसे कामों के लिए ठीक है तो दोस्तों इस लैप्टोप के बारे में इतना ही क्योंकि मुझे अभी तक इसके बारे में इतना ही पता था और अगर आपको इसके उपर औ आपको पसंद आया हो तो लाइक करें दोस्तों के साथ सेर करें और हमारी चैनल पर बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बैल आइकन को भी दबा दें ताकि आप फोड़ोशॉप या फिर ग्राफिक्स डिजाइन्स की वीडियो चैनल पर देख सके तो वीडियो को पुड़ा देखने के लिए आपका धनिवाद